भागवत पुरान दसम सकंद 38 वाध्यात्रा श्री शुकदेव जी कहते हैं परिक्षित महामती अक्रूर जी भी वह रात मधुरापुरी में बिता कर प्राता काल होते ही रत पर सवार हुए और नंद बाबा के गोकुल की ओर चल दियें परम भाग्यवान अक्रूर जी व्रज की यात्रा करते समय मार्ग में कमल नयन भगवान श्री कृष्ण की परम प्रेम मई भक्ती से परिपूर हो गयें वे इस प्रकार सोचने लगें मैंने ऐसा कौन सा सुब कर्म किया है ऐसी कौन सी श्रेष्ट तपस्या की है अथवा किसी सत्पात्र को ऐसा कौन सा महत्पूर्ण दान दिया है जिसके फल स्वरुप आज मैं भगवान श्री कृष्ण के दर्शन करूँगा मैं बड़ा विशई हूँ ऐसी स्थिती में बड़े बड़े सात्विक पुरुष भी जिनके गुनों का ही गान करते रहते हैं दर्शन नहीं कर पाते उन भगवान के दर्शन मेरे के लिए अत्यंत दुरलब है ठीक वैसे ही जैसे शुद्र कुल के बालक के लिए वेदो का किर्टन परंतु नहीं मुझे अधम को भी भगवान श्री कृष्ण के दर्शन होंगे ही क्योंकि जैसे नदी में बहते हुए तिनके कभी कभी इस पार से उस पार लग जाते हैं वैसे ही समय के प्रवाह से भी कहीं कोई इस संसार सागर को पार कर सकता है अवश ही आज मेरे सारे अशुब नश्ट हो गए आज मेरा जन्म सफल हो गया क्योंकि आज मैं भगवान के उन चरन कमलों में शाक्षात नमस्कार करूंगा जो बड़े बड़े योगी यतियों के भी केवल ध्यान के ही विशे हैं ओ कंस ने तो आज मेरे ऊपर बरी ही क्रिपा की है उसी कंस के भेजने से मैं इस भूतल पर अवतिर्ण स्वेम भगवान के चरन कमलों के दर्शन पाऊंगा जिनके नक मंडल की कांती का ध्यान करके पहले युगों के रिशी महर्शी इस अज्यान रूप अपार अंदकार राशी को पार कर चुके हैं सेम वही भगवान तो अवतार ग्रहन करके प्रकट हुए है प्रम्मा शंकर इंद्र आदी बड़े बड़े देवता जिन चरन कमलों की उपासना करते रहते हैं सेम भगवती लक्ष्मी एवं च्छन के लिए भी जिनकी सेवा नहीं छोड़ती प्रेमी भक्तों के साथ बड़े बड़े क्यानी भी जिनकी अराधना में सनलगन रहते हैं भगवान के वेही चरन कमल गव को चराने के लिए गौल बालों के साथ वन वन में विचरते हैं वेही सुरस्द मुनी वंदित श्री चरन गोपियों के वक्ष ठल पर लगी हुई के सर के सर से रंग जाते हैं चिन्नित हो जाते हैं मैं अवश्य अवश्य उनका दर्शन करूंगा मरकत मनी के समान सुसनिक्द कांतिमान उनके कोमल कपोल हैं तोते की ठोड के समान नुकीली नासी का है होटो पर मंद मंद मुश्कान प्रेम भरी चितवन कमल से कोमल रत नारे लोचन और कपोलो पर कुंगराली अलके लटक रही हैं मैं प्रेम और मुक्ती के परमदानी श्री मुकंद के उन मुश्कमल का आज अवश्य दर्शन करूंगा क्योंकि हरिन मेरी डाइं ओर से निकल रहे हैं भगवान विश्नु प्रित्वी का भार उतारने के लिए स्विक्षा से मरुश्य की सी लीला कर रहे हैं वे संपूर्न लावन्य के धाम हैं सौंदरी की मूर्तिमान निधी हैं आज मुझे उन्ही का दर्शन होगा अवश्य होगा आज मुझे सहज में ही आँखों का फल मिल जाएगा पगवान इस कार्य कारण रूप जगत के द्रश्टा मात्र है और ऐसा होने पर द्रश्टा पन का आंकार उन्हें चू तक नहीं गया है उनकी चिन्मई शक्ति से अज्यान के कारण होने वाला भेद भ्रम अज्यान सहित दूर से ही निरस्त हो रहता है वे अपनी योग माया से ही अपने आप में ध्रूव लाल वे अपनी योग माया से ही अपने आप में भ्रूव लास मात्र से प्रान इंद्रे और बुद्धी आदी के आदी के सहीद अपने सुरूप भूद जीवों की रचना कर लेते हैं और उनके साथ विंदावन की कुण्जों में तथा गोपियों के घरों में तरह तरह की लिलाए करते हुए प्रतीत होते हैं जब समस्त पापों के नाशक उनके परम मंगल में गुन कर्म और जन्म की लीलाओं से युक्त होकर वानी उनका गान करती है तब उस गान से संसार में जीवन की स्फूर्ती होने लगती है शोभा का संचार हो जाता है सारी अब पवित्रता दुल कर पवित्रता का सामरा जिछा जाता है परंतो जिस वानी से उनके गुन लीला और जन्म की कथाएं नहीं काई जाती वही तो मुर्दों को शोहीं सोभित करने वाली है होने पर भी नहीं के समान गर्थ है जिनके गुन गान का ही ऐसा महात्मे है वेहीं भगवान से हम यदुवन्स में अवतिर्ण हुए हैं किसलिए अपने ही बनाई मर्यादा का पालन करने वाले श्रिष्ट देवताओं का कल्यान करने के लिए वेही परमेश्वरिश आली भगवान आज व्रज में निवास कर रहे हैं और वहीं से अपने यश का विश्टार कर रहे हैं उनका यश कितना पवित्र है अहो देवता लोग भी उस संपूर्ण मंगल में यश का गान करते रहते हैं इसमें संदे नहीं कि आज मैं अवश ही उन्हें देखूंगा वे बड़े-बड़े संतों और ़ोगपालों में वे बड़े-बड़े संतों और लोगपालों के भी एक मातर आश्रे हैं शबके परम गुरु हैं और उनका रूप सौंधर्य तीनों लोकों के मन को मुह लेने वाला है जो नेतरवाले हैं उनके लिए आनन्द और रस की चरम सीमा है इसी से स्वेम लक्षमी जी भी जो सौंदरी की अधिश्वरी हैं उन्हें पाने के लिए ललकती रहती हैं हाँ तो मैं उन्हें अवश्य देखूंगा क्योंकि आज मेरा मंगल प्रभात है आज मेरे आज मुझे प्राता काल से ही अच्छे अच्छे सकुन दिख रहे हैं जब मैं उन्हें देखूंगा तब सर्ष्रेष्ट पुरुष भुलराम तथा श्री कृष्ण के चरनों में नमशकार करने के लिए तुरंत रत्व से खूद परूंगा उनके चरन पकुर लूँगा ओ उनके चरन कितने दुरलब हैं बड़े बड़े योगी यति आत्म साक्षातकार के लिए मन ही मन अपने हड़े में उनके चरनों की धाड़ना करते हैं और तो मैं उन्हें प्रत्यक्ष पा जाओंगा और लोट जाओंगा उन पर उन दोनों के साथ ही उनके वनवासी सखा एक एक गौलबाल के चरनों की भी बंदना करूंगा मेरे अहो भागे जब मैं उनके चरन कमलों में गिर जाओंगा तब क्या वे अपने कर कमल मेरे सिर पर रख देंगे उनके क्वे कर कमल उन लोगों को सदा के लिए अभैदान दे चुके हैं जो काल रूपी साप के भैसे अत्यनत घबडा कर उनकी शरन चाहते हैं और शरन में आ जाते हैं इंद्र तथा देत्यराजबली ने भगवान के उनी कर कमलों में पूजा की भेट समर्पित करके तीनों लोगों का प्रभुत्व इंद्र प्राप्त कर लिया पगवान के उनी कर कमलों ने जिन में से दिव कमल की सी सुगंद आया करती है अपने स्पर्श से रास लीला के समय वरज युवतियों की सारी धकान मिटा दी थी मैं कंस का दूथ हूँ उसी के भेजने से उनके पास जा रहा हूँ कहीं वे मुझे अपना शत्रूर तो ना समझ बैटेंगे राम राम वे ऐसा कदापी नहीं समझ सकते क्योंकि वे निर्विकार हैं, सच हैं, सम हैं, अच्श्यूत हैं सारे विश्व के साक्षी हैं, सर्वग्ग्य हैं वे चित्थ के बाहर भी हैं और भीतर भी वे छेत्र रूप से स्थित होकर अंतह करन की एक एक चेस्टा को अपने निर्मल ग्यान द्रिष्टी के द्वारा देखते रहते हैं तब मेरी शंका व्यर्थ है अवश ही मैं उनके चरनों में हाथ चोर कर विनीत भाव से करा हो जाओंगा वे मुस्कराते वे दया भरी स्निक्द द्रिष्टी से मेरी और देखेंगे उस समय मेरे जन्म जन्म के समस्त अशुब संसकार उसी चन नस्ट हो जाएंगे और मैं निशंक होकर सदा के लिए परमानंद में मगन हो जाओंगा मैं उन्हें मैं उनके कुटुम्ब का हूँ और उनका अत्यन्थ हिद चाहता हूँ उनके सिवा और कोई मेरा आराध देव भी नहीं है ऐसी स्थिती में अपने लंबी लंबी बाहों से पकर कर मुझे अवश्य अपने खड़े से लगा लेंगे अहाँ उस समय मेरी तो देह पवित्र होगी ही वा दूसरों को पवित्र करने वाली भी वन जाएगी और उसी समय उनका आलिंगन प्राप्त होता ही मेरे कर्म में बंधन जिनके कारण मैं अनादी काल से भटक रहाँ तूट जाएंगे जब मेरे आलिंगन कर चुकेंगे और मैं हाथ जोरूंगा सिर जुकाऊंगा उनके सामने खड़ा हो जाओंगा तब वे मुझे चाचा अकुरूर इस प्रकार कहकर संबोधन करेंगे क्यों नहों इसी पवित्र और मधुर यश का विस्तार करने के लिए ही तो वे लीला कर रहे हैं तब मेरा जीवन सफल हो जाएगा भगवान श्री कृष्ट ने जिनको अपना आयात नहीं जिसे आदर नहीं दिया उसके उस जन्म को जीवन को धिकार है ना तो उन्हें कोई प्रिये है और ना तो अप्रिये ना तो उनका कोई आत्मिये सुहिरद है और ना तो शत्रू उनकी उपेक्षा का पात्र भी कोई नहीं है फिर भी जैसे कल्प व्रिक्ष अपने निकट आकर याचना करने वालों को उनकी मुह मांगी क्वस्तू देता है वैसे ही भगवान श्री कृष्ट भी जो उन्हें जिस प्रकार भज़ता है उसे उसी प्रूप में भज़ते हैं वे अपने प्रेमी भक्तों से ही पूर्ण प्रेम करते हैं मैं उनके सामने विनीत भाव से सिर जुका कर खरा हो जाओंगा और बलराम जी मुस्कुराते वे मुझे अपने ख्रदै से लगा लेंगे और फिर मेरे दोनों हाथ पकर कर मुझे घर के भीतर ले जाएंगे वहाँ सब प्रकार से मेरा सतकार करेंगे इसके बाद मुझे से पूछेंगे कि कंस हमारे घर वालों के साथ कैसा विवहार करता है श्री शुकदेव जी कहते हैं परिक्षित श्रफलकन नंदन अक्रोर मार्ग में इसी चिंतन में डूबे डूबे रत उसे नंदगाँ पहुँच गएं और सूर्य अस्ताचल पर चले गएं जिनके चरन कमल की रज का सभी लोकपाल अपने किरीट के द्वारा सेवन करते थे अक्रोर जी ने कोस्ट में उनके चरन चिंन के दर्शन कियें कमल यव और अंकुष आदी असाधारन चिंनों के द्वारा उनकी पहचान हो रही थी और उनके उनसे प्रित्वी की सोभा बढ़ रही थी उन चरन चिंनों के दर्शन करते ही अक्रोर जी के खरदे में इतना आलाद हुआ की वे अपने को समाल ना सके विहल हो गए प्रेम के आवेक से उनका रोम रोम खिल उटा नेत्रों में आसू भड़ आए और टपकने टपक टपक कर टपक और टप टप टपकने लगे वे रत से कूद कर उस धूली में लोटने लगें और कहने लगें अहो यह हमारे प्रबु के चरनों की रज है पर एक चित कंस के संदेश से लेकर यहां तक अक्रोर जी के चित की जैसी अवस्ता रही है यही जीवों के देहधारन करने का परम लाब है इसलिए जीव मात्र का यही परम करतव है कि दंभभ है और शोक त्याक कर भगवान की मूरती प्रतिमा भक्ति आदी चिन्न लीला स्थान तदागुनों के दर्शन श्रवन आदी के दोरा ऐसा ही भाव संबादन करें वरज में पहुँचकर अकरूर जी ने श्रीकृष्ण और बलराम दोनों भाईयों को गाय दूने के स्थान में विराजमान देखा शाम संदर श्रीकृष्ण पीतामबर धारन किये हुए थे और गौर संदर बलराम नीलामबर उनके नेतर सरत कालीन कमल के समान खिले हुए थे उन्होंने अभी इसोर अवस्था में प्रवेश ही किया था वे दोनों गौर शाम निखिल संदरी की खान थे खुटनों का सपर्स करने वाली लंबी लंबी भुजाएं संदर बदन परम मनोहर और गज शावक के समान ललित चाल थी उनके चड़नों में धोजा वरज अरंकुष और कमल के चिन्न थे जब वे चलते थे उनसे चिन्हित होकर प्रित्वीश औभायमान हो जाती थी उनकी मंद मंद मुशकान और चित्वन ऐसी थी मानो दया परस रही हो वे उदारता की तो मानो मूरती ही थे उनकी एक एक लीला उदारता और संदर कलासे भड़ी थी गले में वनमाला अमनियों के हार चगमगा रहे थे उन्होंने अभी अभी स्नान करके निर्मल वस्प पहनने थे और शरीर में पवित्र अडंग राग तथा चंदन का लेप किया था परिक्षित अक्रूर ने देखा कि जगत के आदी कारण जगत के परमपती पुरुश उत्तम ही संसार की रक्षा के लिए अपने संपून अंसों से बलराम जी और शरी किष्ण के रूप में अव्दिन होकर अपनी अंग कांती से दिसाओं का अंदकार दूर कर रहे हैं वे ऐसे भले मालूम होते थे जैसे सोने से मढ़े वे मरकत मनी और चांदी के परवत जगत जगमगा रहे हो उन्हें देखते ही अक्रूर जी प्रेमा वेक से अधीर होकर रत से कूद पड़े और भगवान श्री किष्ण तथा बलराम के चरनों के पास साश टंग लोट गए पर एक्षित भगवान के दर्शन उन्हें इतने आहलाद हुए कि उनके नित्र आंसू से सरवता भड़ गए सारे शरीर में पुलका वलीख चा गई उतकंठा वशे गला भड़ आने के कारण वे अपना नाम भी ना बतला सकें सरनागत वच्छल भगवान श्री किष्ण उनके मन का भाव चान गए उन्होंने बड़ी प्रसनिता से चक्रांकित हाथों के दोरा उन्हें खीच कर उठाया और हृदे से लगा लिया इसके बाद जब वे परम मनश्वी बड़ी श्री बलराम जी के समा सामने विनीत भाव से खड़े हो गए तब उन्होंने उनको गले लगा लिया और उनका एक हाथ श्री किष्ण ने पकड़ा तथा दूसरा बलराम जी ने दोनों भाई उन्हें घर ले गए घर ले जाकर भगवान ने उनका बरा स्वागत सत्कार किया कुशल मंगल पूझ कर स्ट्रेश्ट आसन पर बैठाया और विधी पूरवक उन्सके पाउँ पकार कर मधू पर शहद मिला हुआ दही आदी पूझा की सामगरी भेट की इसके बाद भगवान ने अतीथी अकुरूर जी को एक गाय दी और पैर दबा कर उनकी तकावट दूर की तदा बड़े आदर और शद्धा से उन्हें पवित्र और अनेक गुनों से युक्त अन्न का भोजन कराया जब वे भोजन कर चुके तब धर्म के परम मरमग्य भगवान बलराम जी ने बड़े प्रेम से मुखवास पान इलाइची आदी और सुगंदित माला आदी देकर उ किस प्रकार सतकार हो चुकने पर नंद राय जी ने उनके पास आकर पूछा अक्रूर जी आप लोग निर्दई कंस के जीते जी किस प्रकार अपने दिन काटते हैं अरे उनके रहते आप लोगों की वही दशा है जो कसाई द्वारा पाली हुई भेडों की होती है जिस इंद्रिया राम पापी ने अपनी बिलखती हुई वहने के नने नने बच्चों को मार डाला आप लोग उनकी प्रजा हैं फिर आप सुकी हैं वह अनुमान तो हम कर सकी कैसे सकते हैं अकरूर जी ने नन्द बाबा से पहले ही कुशल मंगल पूछ लिया था जब इस प्रकार नन्द बाबा ने मधरवानी से अकरूर जी से कुशल मंगल पूछा और उनका सम्मान किया तब अकरूर जी के शरीर में रास्ता चलने की जो कुछ थकावट थी वह सब दूर हो गई झाल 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 झाल